Hello and welcome friends, आज हम Tds salary पे कैसे कटेगा उसके बारे में जानेंगे और पूरा प्रोसीजर जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले क्या करना है, आपको Tds का फीचर ऑन करना है। उसके लिए क्या करना है, F11 की प्रेस करना है। आप तो यहाँ से आप F11 की प्रेस कर लीजिए, ये कंपनी फीचर्स का विंडो ओपन होगा। यहाँ से स्टेटरी एंड टैक्सेशन पे चले जाइए। यहाँ से जीएसटी तो मैं लगा नहीं रहा तो जीएसटी को छोड़ देता हूँ। यहाँ से TDS enable tax deducted at source, इसको आपको वाई प्रेस करके यस करना है, एंटर प्रेस करना है, फिर वाई प्रेस करके एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर 10 नंबर डालना है, तो यहाँ पर 10 नंबर मैं डालता हूँ, है जो भी है तो ये आप डाल दें उस तरीके से। और डिडक्टर टाइप ये देवरिया ब्रांच का है तो यहाँ पे देवरिया कर देता हूँ मैं, एंटर प्रेस करता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो पर्सन Tds आपका काटेगा उस पर्सन की पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। ईमेल आईडी डाल देता हूँ, ये ईमेल आईडी भी हमने डाल दिया, एंटर प्रेस किया, इसको एक्सेप्ट करा लिया। ठीक है, अब एक्सेप्ट करा लेने के बाद यहाँ से बाहर आ जाते हैं और अब कहाँ चलेंगे, लेजर्स क्रिएशन वाली विंडो पर चलेंगे। तो यहाँ से ए प्रेस करते हैं, यहाँ से एल प्रेस करते हैं और यहाँ से C प्रेस करते हैं। तो ALC press करके आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको बनाना है सैलरी पेड। ठीक है, ये पहला लेजर आपका बनेगा। तो सैलरी पेड हमने बना लिया, एंटर प्रेस किया। ये किस में जाएगा, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, तो यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ग्रुप में इसे डाल दीजिए, एंटर प्रेस कीजिए। Is TDS deductible, तो यहाँ पर आपको ए प्रेस करना है एप्लीकेबल के लिए, यहाँ एप्लीकेबल आ जाएगा, तो एप्लीकेबल यहाँ से चूज कर लीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। यहाँ पर आ रहा है new category list of nature of payments, तो इसके लिए आपको एक बनाना पड़ेगा। तो अल्ट के साथ C प्रेस कर दीजिए। यहाँ पे बनाता हूँ मैं सैलरी, बनाया, एंटर प्रेस किया, यहाँ पे आगे लिख देता हूँ पेड, सैलरी पेड लिख दिया, एंटर प्रेस किया। अब सेक्शन क्या होगा, सेक्शन हमें देखना है। ठीक है, तो सेक्शन जो होगा, तो यहाँ पे सेक्शन का जो कोड होता है वो 192 डाल दिया हमने, एंटर प्रेस किया। यहाँ पे वो 192 डाल दिया हमने, एंटर प्रेस किया। यहाँ पेमेंट कोड, रेमिटेंस कोड डालिएगा आप, और यहाँ से जितना भी परसेंट आप Tds डिडक्ट कर रहे हो, जैसे मान लीजिए 5% ही कर रहे हो तो ये 5% आ गया। और यहाँ पे थ्रेशोल्ड आएगा, यानी कि एक लिमिट होगी, ठीक है, वो लिमिट आप डाल सकते हैं। फिलहाल मैं छोड़ रहा हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। ठीक है, एंटर प्रेस करते हुए इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं। तो ये पहला लेजर हमारा क्रिएट हो चुका है। अब हम दूसरा लेजर बनाएंगे मिस्टर राम के नाम से, तो ये मिस्टर राम कर दिया हमने, एंटर प्रेस किया। ये जाएगा सन्ड्री क्रेडिटर में, ये हमारी क्रेडिटर पार्टी होगी, तो ये क्रेडिटर कर दिया हमने, एंटर प्रेस किया। और यहाँ पे Tds डिडक्टेबल यस रहेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल कर देता हूँ, आप कंपनी, रेजिडेंस या इस तरह की चीजें भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है deduct TDS in same voucher, इसको यस कर दीजिए। और ये ऑप्शन अगर आपके में चालू ना मिले तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड से F12 की प्रेस करनी है और यहाँ से आ जाना है आपको यहाँ पर allow advance entries in TDS master, तो इसको Y press करके और यहाँ से एंटर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ कंट्रोल A press कर दीजिएगा तो ये यस हो जाएगा। और यूज एडवांस एंट्रीज यहाँ पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे सैलरी पेड के नाम से हमने बना रखा है, तो इसको आप ले लीजिए और यहाँ एंड ऑफ लिस्ट कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आ रहा है यूज एडवांस TDS entries, तो यहाँ पे वाई प्रेस कीजिए, ठीक है। अगर आप एडवांस एंट्रीज को इनेबल करना चाहते हैं तो वाई प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर दिया हुआ है सेट अल्टर जीरो लोअर डिडक्शन, इसको भी आपको यस करना है, ठीक है। यस करेंगे और ये नेचर ऑफ पेमेंट यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारी चीजें यहाँ पे आ रही हैं। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे लोअर डिडक्शन कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ सर्टिफिकेट नंबर पूछेगा, तो यानी कि गवर्नमेंट जब हमारा TDS काटेगी तो उसके लिए एक सर्टिफिकेट हमें इशू करेगी, उसका सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, 21, ठीक है। ये हमने कर दिया, ऐसे एंटर प्रेस किया और यहाँ पे आ रहा है TDS, यहाँ पे हम 5% दे देते हैं और यहाँ पर एंड ऑफ लिस्ट करके और इसको एक्सेप्ट करा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे एंटर प्रेस करते हुए इसको आप एक्सेप्ट करा लें कि जो आपने मिस्टर राम का बनाया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मिस्टर राम यही था ना। तो यहाँ पर आपने एक काम नहीं किया है, वो बता देता हूं मैं क्या चीज है वो। ये तो सारी चीजें हो ही चुकी हैं पहले ही। पैन कार्ड नहीं दिया है, पैन कार्ड नंबर दे देते हैं, कार्ड नंबर दे दिया हमने पैन कार्ड। अब क्या करना है, अब एक लास्ट और लेजर हमें बनाना है, हमने एंटर प्रेस किया। अब ये जो TDS है ना, ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ड्यूटीज एंड टैक्सेस कर लीजिए आप, एंटर प्रेस कीजिए, ये TDS हो जाएगा। और यहाँ पर सैलरी पेड, ठीक है, और एंटर प्रेस करके और इसको एक्सेप्ट करा लीजिए आप, ठीक है। ये सारे लेजर्स हमारे क्रिएट हो जाते हैं। अब हमें चलना है, एंट्रीज पास करनी है, तो जर्नल एंट्री पास करने के लिए अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे और हमें जाना है जर्नल वाउचर में। तो आपको क्या प्रेस करना है, कीबोर्ड से F7 की प्रेस करनी है और यहां पर आ रहा है डेबिट। सबसे पहले क्या आ रहा है, डेबिट आ रहा है। तो यहां पर कौन सी चीज डेबिट होगी वो हमें सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहां पर सैलरी का लेजर उठा लेंगे हम, एस प्रेस किया, ठीक है। तो सैलरी पेड हमने बना रखा है, तो सैलरी पेड हम ले लेंगे यहां से, ये हमने ले लिया सैलरी पेड, ठीक है। अब कितना सैलरी हम पे कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए 6 लाख रुपए हम सैलरी पे कर रहे हैं, ठीक है। एंटर प्रेस किया। अब ये किसको जा रहा है, मिस्टर राम को जा रहा है, तो मिस्टर राम एम प्रेस करके या मिस्टर राम सेलेक्ट कर लें। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर रहा है टैली, ठीक है। अब यहाँ पर आएगा TDS का लेजर, तो यहाँ पर TDS हमने एंटर किया तो यहाँ Tds on salary आ गया और यहाँ पर देखिए Tds काट करके अपने आप सैलरी सारी कुछ कैलकुलेट होकर आ गई है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे Tds has been, ठीक है, ये कर लिया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया और ये एक्सेप्ट करा लिया हमने। अब इसको देखना होगा तो कहाँ जाएंगे, यहाँ पे दो बार डी प्रेस करेंगे, यहाँ से आप देख भी सकते हैं। ये देखिए ये जनरल एंट्री हमने पास की थी, यही हमारी वो एंट्री। अगर प्रिंट करना चाहते हैं तो अल्ट पी करके इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। ये हमारा पेमेंट जो हमने Tds काटा है वो कुछ इस तरह से शो करेगा। ये हमारा वाउचर है। तो ये उम्मीद करता हूँ कि प्रिंट ऐसा आया हुआ है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आई होगी। Thank you for watching this video.